पाजारों की संख्य में लोग लाडवा रेलिवें चोधरी उपेंदर शिंग उड़ाजी को सुने आएंगे और लाडवा के इस्यास के सबसे बड़ी रेलिव कारण क्या लगते हैं कि लोग कॉंग्रेस की तरफ एक दम सी तना महोग कर रहे हैं चोजरी उपेंदर सिंगा उड़ा जी ने हर वर्क के लिए बहुत काम की थूर्ति जाके हैं। और चोधरी प्रंदर सिंग उड़ाजी उनको 12 रुबे उस्वर करके गए तो कहती है कि सारी समस्थे हैं हमें कॉंग्रेस देखे गई थी हमने तो सुधार दिया है सारा कुछ बीजेपी जो मरजी कहे लोग इस बैकावे में नहीं है एक काम इनोंने बहुत सली का बीजेपी उड़ाने किया है किसी भी वरक को छोटे नहीं सब पे लट बरसाने का काम चुरूब लगता है लोकसबा और विदानसबा में इनका असर रहेगा काम करने इतने मुश्कुल है गौव में पंचैतों को करमचारियों को भी इसमें करमचारी भी दुखी हैं एक भी काम जो सरकार गरांट दे रही है कर ये कोई भी काम पूरा नहीं रहे है सब अधूरे पड़े है लोकसबा और विदानसबा चुनाओ को देखते हुए कॉंग्रेस ने अपनी स्पीड बढ़ा दिये और स्पीड बढ़ाई कुछ इस परकार से कि पूरे महीने में अब जो जनवरी का महीना रहेगा उस पूरे महीने में लगबग 17-18 रैलिया कॉंग्रेस करने वाली है और जगा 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 वो रैलिया करके दिसंबर महा से यह जो शुरू हुआ है और बंपर रैलिया अब कॉंग्रेस के द्वारा की जारी है कल सफिदो थी तो अब 31 को लाडवा में तेयारी की जारी है लाडवा से विदायक है मेवा सिंग मेरे साथ मुझूद है जो कि इस रैल कर चिकों भड़ारी उत्सा है लोगों में चोधरी जंटापार्टी के सरकार से हर वरक से हो कि सान अ किसान है चाह है मजदूर है चाह है और ब्रुक्ट हुए ग्रवर सान है लोग भरिकराचार से महगाई से दोस्यगारि से तरस्त है और 30 तारीकों मैं जा के रैली का लोगों को ने उत्ता देता हूं लोगों में हर गऑं से कई से 200 कई से 100 कई से 1500 अदमी अजारों के संख्यमें लोग लाडवा रेली में चोधरी उपेंदर सिंग उड़ा जी को सुनने आएंगे और लाडवा के इत्यास के सबसे बड़ी रेली होगी आप कहते हैं कि लोगों में बड़ा जोस है उत्सा है कारण क्या लगते हैं कि लोग कॉंग्रेस की तरफ एक दम सी इतना मूह कर रहे है जीए पिछले कॉंग्रेस के दस साल के सासने में चोधरी उपेंदर सिंग उड़ा जब इस पर देश के मुख्य मनती रहे चोधरी उपेंदर सिंग उड़ा जी ने हर वरक के लिए बहुत काम किये किसान के लिए जैसे जीनस का अच्छे का रेट हमारे इलाके में गन्ना ग कहती की हृट लागत इन्हumने दुग नगर दी ने वह महई एतनी चाहे वह डियॉयिया के रेट है जो के रेट है चैस पेस्टी सॉई ड्वाईयों के रेट है Watching को बडा दिया किसानको लागत तो मिली नहीं, इस त glare किसान के स्कीम में, जो गरीब आदमी के सिकम थी, चोद्रि उप ओधिर उड़ादी न पीलार्ट तक्रिब डाइब हर में कते गरीब आदमी के लिए, इंद्रावास योजना में, कांग्रस के टेम में, हर गोमें के पचास मेकान की आसी मेकान की सो मेका नहीं बनाएं। इस लिए हर वरक दुखी और परशान है। इसलिए एक्दम लोग काउंग्स की तरफ चोधरी पुपंधर सिंग उड़ा के काम में को देख दू वेपिशले राजिके बिजली के बिल जो चोधरी पुपंधर सिंग उड़ा जी के मुक्ष्मंदर बिढ़ने स पहले जब ओम प्रकास्टाल है इसके मुक्ष्मंदर थे एक सो चार रुपाय प्रती होस्पोर लोगों ने बिजली के बिल बरेया। और चोधरी पुपंधर सिंग उड़ाजी उनको बारा रुपर करके कए थे। कहां रही जार पर मिनने का बिल और कहां डाही जार पर मिन लगाते थे फेस बदलते थे ट्रास्फारम पे अनेग नौजवान बच्चे करनट लगके जीरी के जिनुवें मरते थे जोधरी पंदर सिंग उड़ाजी ने इस समस्चा को समझा और चार नएद थरन प्रांट लगा के गाउं की अलग लैन तीवलों की अलग लैन और हर ए पता है भी इस टैम से इस टैम तक मेरे खेट पर विजली आएगी उससे बड़े भारी समस्चा का हल हुआ और पहले क्या था जीरी के सीजन में लोग लेस वोल्टे जाती थी डिम में मोटर जाती एक ट्यूवल की मोटर दस बार जल जाती थी अब उसके बाद मोटर ज़नी पर बीजेपी तो कहती है कि सारी समस्चे हैं हमें कॉंग्रेस देखे गई थी हमने तो सुधार दिया है सारा कुछ नहीं देखे इस प्रदेश की जंता को और किसान को पता है कौन करके गया था बीजेपी जो मर जी कहे लोग इस बैकावे में ने आते बीजेपी के राज मे हर वरग चाहे हो किसान है एक काम इनोंने बहुत सली का बीजेपी उड़ने किया है बहुत किसी भी वरग को छोटे नहीं सब पर लठ बरसाने का काम जुरूर किया तीन काले कानून कृषिये किलाफ लेकि पीपली मंडी में किसानों ने पंचैत बुलाई मंडी का ताला करकर गई उनपे लाठी चाहर रह रहने धीकुंदी का सबाइए सरपन्च सरपन्च बनने के बाद उनकी सारी पाव वापस ले ली सरपंच चंदी गढ गये पंच खुला में कैसे ते लाठी चाह है गया महिला सरपन्च को भी लाटों से गेख्यर गया आज काम करने में इतनी परशानियां गौव में आ रही है इस टेंडर प्रिक्रिया में दो दो साल के पैसे आए पढ़े है गरांटों के आज तक काम नहीं लग रहे हैं आप जितने सारे दुख बता रहे हैं लोगों के लगता है लोग सबार विदानसबा में इनका असर रहेगा बिलकुल लोग भारतिय जनता पार्टी का सफाया करें काम करने इतने मुश्कुल है गौव में पंचेटों को करमचारी यों को भी में करमचारी वी दुख ही है अब पंचेटी राज में कोई करांट आगी कोई 80 मेर बनके गया 10 लाग का 10 लाग की गरांट आगी ठारा प्रसंट उसक सरकार ग्रांट दे रही है कर यह कोई भी काम पूरा नहीं हो रहा है सब अधूरे पड़े हैं सरकार अपने पैसे से खुद ही टेक्स कमारी है इसलिए हर वरग परशान है सरकार पर अकरामक है वो कितना सही कितना गलत है यह आप कमेंट करके बता सकते हैं कैमेरे शोगी दिपक के साथ सत्य देव सर्मा